मॉर्निंग का वक्त हो रहा है और मॉर्निंग का क्या साढ़े ग्यारह बज रहे हैं घड़ी में और यहाँ पे आग जला के सेका जा रहा है क्योंकि ठंड ने अपना असली चेहरा, अपना असली रंग दिखा दिया है। ठंड के मौसम में अगर आपको कहीं आग जलता हुआ दिख जाए तो फिर वहाँ से अगर वहाँ जाए तो उठने का फिर दिल ही नहीं होता है। वही हाल मेरा हुआ। मैं आग जला के बैठ गई और उठने का तो दिल ही नहीं हो रहा था और सुबह से सारे काम मेरे पेंडिंग थे, ब्रश तक नहीं हुआ था। फिर हस्बैंड जी ने डांट लगाई और ये देखिए मैं अपने काम पे लग गई और मेरा काम इतना ज़्यादा था कि कुछ कहने का नहीं। इतने सारे कपड़े हो गए थे और सूरज भगवान जी दो बजे थोड़ा सा दिख ही गए। मेरा कपड़ा धोना हुआ और सूरज भगवान जी दिखे तो चलिए थोड़ा तो धूप लग जाएगा कपड़ों में। और इतना सारा कपड़ा मैं वॉश की थी, उसके बाद उसके बाद बनेगा खाना, वो भी पीहू का फरमाइश हुआ है खाना का। मेरा और घड़ी में दो बज रहे, डेढ़ या दो बज रहे होंगे, मैंने घड़ी नहीं देखा, बस काम में लगी थी। और जैसे ही मैं कपड़े डाल के मैं जा रही थी, नीचे जा रही थी, तभी शुभम ने मुझे कुछ दिखाया। और ये जो पत्ते दिख रहे दिख रहे हैं आपको, मैं सूखे पत्ते रखी थी कि ठंड में इसे जलाने का काम आएगा। तो ये देखिए, ये आपको कुछ दिख रहा है, इसमें क्या है? तो ये है सांप का केचुला जो मेरे छत पे निकला, बाहर आँगन में निकला था। फिर अभी मैं छत पे देख रही हूँ तो सांप का केचुला मतलब निकलने का मतलब है यहाँ पे सांप भी आ रहा है। तो इन सबको मैं क्लीन करूँगी और मुझे ये देखकर ही डर लग रहा है।
Hey guys, good afternoon, welcome back to my channel Neetu Manoj blog. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और अभी सुबह नहीं, अभी दोपहर का वक्त हो रहा है और सुबह से मैं बहुत ज़्यादा मुझे कपड़े वॉश करने थे, फिर जाके बहुत सारा काम होता है ना जितना तो आज दोपहर के खाने में क्या बनने वाला है, तो आज पीहू ने फरमाइश की है, तो आज पीहू के फरमाइश का बनेगा। यहाँ पे ये मैं चावल को भिगो के रखी हूँ, तो इसके मैं फ्राइड राइस बनाऊँगी। और इधर मैं और सुबह आज मैगी खाया था।
और इधर मैं चिकन को धो के रखी हूँ, वॉश करके। तो ये चिल्ली पीस कट करके आया है तो चिल्ली बनेगा, चिकन चिल्ली। और आज फ्राइड राइस बनने वाला है। लोगों के साथ तो मैं ये रेसिपी बहुत बार शेयर की हूँ तो आज मैं रेसिपी शेयर नहीं कर पाऊँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा लेट भी हो चुका है और <laughs> फ्राइड राइस बनाने में और चिकन चिल्ली बनाने में तो जानते ही बहुत ज़्यादा लेट होता है। तो चलिए मैं बनाना स्टार्ट करूँ।
और आप लोगों को पता ही है कि जल्दी का काम शैतान का काम होता है। तो आज जल्दी में मुझसे बहुत बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा मुझसे गड़बड़ हो चुकी और इतना जल्दी जल्दी करने में मतलब क्या बताऊँ। पहले तो सबसे बड़ी गलती मेरी ये हुई कि मैंने ये, मैं ये चिकन के पकौड़े बना रही हूँ और इसमें मैं मेन जो चीज़ होता है, मैं नमक डालना ही भूल गई। और चिकन के पकौड़े जब मैं तल के निकालती हूँ तो मेरा, मेरे शुभम और पीहू का आदत है, वो मांग के खाते हैं। और जब मैंने थोड़ा सा टेस्ट किया और वो लोग ऐसे ही वो सॉस लगा के खा रहे थे, क्योंकि उसमें थोड़ा सोया सॉस मैंने डाला था, इसलिए थोड़ा नमकीन लग रहा था, बट मैंने नमक नहीं डाला था। तो मैं जब चखी तो मैं बोल रही हूँ इसमें तो मैंने नमक डाला ही नहीं। तो वही मैं पीहू को बोल रही, बेटा ये रुक जाओ, ये वाला जब पक जाएगा तो उसके बाद फिर मैं दूसरा जब नमक वाला डाल के फिर दूँगी। और मेरे शुभम पीहू को ना चिकन चिल्ली जब मैं बनाती हूँ तो उसके पकौड़े ही वो आधा ख़त्म कर देते हैं, क्योंकि उन लोगों को बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है पकौड़े। और इधर देखिए मेरे, मैं पकौड़े तल रही हूँ और दूसरी साइड में मैंने चावल मैंने, मेरे बन गए थे और इसे बस फ्राई करने की बारी है। तो मैं दोनों तरफ ही लगी हुई हूँ, मेरे काम दोनों तरफ ही हो रहे हैं। इधर मैं चिकन को भी फ्राई कर लूँगी और इधर ये चिल्ली भी बनाऊँगी। और मेरे बच्चे मेरा हेल्प कर रहे हैं, मैं जो जो मांग रही हूँ वो पीहू मुझे ला ला के दे रही है मेरी बच्ची, क्योंकि मेरी पीहू का फरमाइश का ही खाना बन रहा है तो इसलिए पीहू बहुत ही ज़्यादा खुश है। और बच्चों की खुशी में ही माँ बाप की खुशी होती है। और बस भगवान से इतना ही मांगती हूँ, भगवान बच्चों का जो भी सपना हो वो मैं पूरा कर पाऊँ, क्योंकि एक वक्त ऐसा था कि मैं बच्चों को मतलब ऐसे ऐसे दिन गए हैं मेरे कि मैं बता नहीं सकती। भगवान की कृपा से अभी तो मेरा वक्त थोड़ा ठीक है, थोड़ा ठीक है, पूरा मैं नहीं बोलूँगी बट थोड़ा ठीक है कि अभी बच्चे जो चाहते हैं, जो मांगते हैं उसे मैं दे पाती हूँ। नहीं तो एक वक्त ऐसा था ना कि मैं इन लोगों को पाँच रुपया तक नहीं दे पाती थी। ऐसे ऐसे दिन गए हैं मेरे, मैं बता नहीं सकती। इसलिए अभी वो जो मांगते हैं उसे मैं पूरा करने की कोशिश करती हूँ।
ऐसे वक्त में एक समय ऐसा था जब मैं दोनों बच्चों को एक साथ नहीं रख पा रही थी और मैं अपने शुभम को किसी मजबूरी के कारण मैं अपने शुभम को पाँच साल अपने से दूर रखी हूँ। मेरी इतनी ज़्यादा कंडीशन ख़राब थी कि मैं दो बच्चों को नहीं रख पा रही थी, इसलिए शुभम मेरा नानी घर में था और पीहू को मैं रख रही थी क्योंकि दो बच्चों को संभालना मेरे बस में नहीं था, दो बच्चों का खर्च उठाना मेरे बस में नहीं था। और क्या बोलूँ आप लोगों से, बस भगवान से यही दुआ है कि भगवान बस इन लोगों का हर एक चीज़, हर एक सपना मैं पूरा कर पाऊँ। तो चलिए मैं क्या दुख वाली <laughs> बातें सुनाने लगी आप लोगों को। और <laughs> मेरी एक गड़बड़ी और भी हो गई है, पता है, जल्दी के कारण मेरी सबसे बड़ी गड़बड़ी जो पता नहीं कैसा टेस्ट होगा। और ये देखिए चिकन चिल्ली में आज सोया सॉस भी मुझसे ज़्यादा डल गया है, तो पता नहीं टेस्ट कैसा होगा नहीं होगा, मुझे नहीं पता। नमक मैं थोड़ा ही दी हूँ, बट ये सोया सॉस इसमें बहुत बहुत ही ज़्यादा डल गया है, तो ये एकदम ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, इसका कलर बिल्कुल ही अच्छा नहीं लग रहा है मुझे। और यहाँ देखिए ये फ्राइड राइस मेरे बहुत अच्छे हुए हैं, एकदम खिले खिले से, बहुत ही अच्छे। अब खाने के बाद पता चलेगा कि कैसा इसका टेस्ट हुआ है। तो ये मैं खाना निकाली हूँ और ये देखिए <laughs> एकदम ब्लैक ब्लैक लग रहा है ना चिकन चिल्ली, लेकिन एक बात बताऊँ, टेस्ट बहुत ही ज़्यादा लाजवाब थे, बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना था। और बस खाना खाई और रेडी हो गई हूँ मैं कहीं जाने के लिए। तो कहाँ जा रही हूँ ये आप लोगों को नेक्स्ट ब्लॉग में पता चलेगा कि मैं कहाँ जा रही हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलती हूँ अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।